जैन सत्यों आज अपना अर्याना जी के एक टोपिक है अर्याना के जिलो का नाम करण अर्याना में टोटल 22 जिले हैं और 22 जिलो का नाम करण अलग-अलग वज़े से नाम पड़ा है किसी का नाम किसी जगय के नाम पर पड़ा है किसी का नाम किसी व्यक्ति का नाम पर पड़ा है तो हर एक व्यक्ति हर एक जगय का चर्चा हम आज इस वीडियो में करेंगे सबसे पहला जिला हम उपर से मैप के माद्यम से समझते है अलग-अलग जिले का नाम MAP देना एक बार MAP कहा रखा है और ही रहा मेरा पास है रख्या तो MAP की मादेम से देखते हैं हम देखो सबसे उपर यह जिला है पंचकूला MAP भी आद हो जयगा से माने आपको है सबसे उपर जिला है पंचकूला सबसे पहले है पंचकुला पंचकुला में पंच सब्द है तो सीधी सी बात है पंच कोई न कोई पंच चीज होंगी ठीक है तो कई तो लोग कहते हैं कई किताब कहते हैं पंच जर्णों के कारण और कई किताब कहते हैं पंच कूप यानि कूओं के कारण दोनों कारण याद कर लोगी पंचकूला का नाम पंचकूला क्यों है दो कारण एक तो पांच जर्नों के कारण और कोई कहते हैं पांच को के कारण याद हो जागा पंचकूला के बिलकुल नीचे अंबाडा है तो अंबाडा का नाम अमबाडा होने के भी दो कारण है पहला कारण है आपना मावारत में वो शीन जरूर देख्या होगा या पढ़्या होगा जो मावारत में भी संपिता में वो कासी राज की तीन कन्याओं का अपरन करके ले आता है उनका अरण करके ले आता है अपने बाईयों अपने जो विचित्र वेरी और चित्रागंद के साथ साधी कराने के लिए उनमें अंबा, अंबीका और अंबालीका थी पता है ना आपको ये स्टोरी तो उसमें एक महिला का नाम था अंबालीका और उसी मां अमबालिका के नाम पर अमबाडा का नाम पड़ा है तो पहला कारण किसके नाम पर है अमबालिका के नाम पर है और दूसरा कारण है आमों की अधिकता के कारण है बूत का लैने इतिहास कारों का मानना है कि अमबाडा की जगह में पहले आम जादा होते थे और इसलिए आमों की अधिकता के कारण इसका नाम पड़ गया अमबाडा इब आपको गिसर आम का और अमबाडा के संब्द है भाई आम को अरियाने में आम भी बोलते है और आम कासीदा संब्द अमबाडा के साथ नजर आ रहा है तो आम अधिकोने कारण इसको क्या नाम बोल दिया अमबाडा लेकिन इस परसन से आप मिस गाइड मत होना अगर एक प लागा नाम करनों गया दो एक तो जरनों के कारण या फिर पांच को के कारण अमबाडा के दो कारण है पहला अमबालिका के नाम पर दूसरा आमों की अधिक्ता के कारण अब तीसरा जिला है यमुना नगर यमुना नगर जो है उसको अगर आप गोर से देखोगे तो आपक से पहले इधर पड़ता है उतराखंड और इसी उतराखंड से एक नदी आ रही है जिसका नाम है यमुना नदी ये यमुना नदी सब से पहले अरियाना के ताजे वाला नामक स्थान पर परवेश करती है और वो ताजे वाला स्थान यमुना नगर में है पहले इसका नाम था अब्दुल्लापूर और उस अब्दुल्लापूर का नाम यमुना नदी का नाम पही कर दिया यमुना नगर तो बताओ यमुना नगर का नाम किसके नाम पहे है यमुना नदी का परवेश दवार होने के कारण बाकी नदीयों में डिटेल से समझा हूँगा मैं इस सारी बात क यमुना नदी का परवेश दवार होने के कारण याद हो जाएगा अब अमबाणा और यमुना नगर के बिलकुल लीचे पड़ता है कुरुग छेत्र ठीक है चोथा जिला है साथियों कुरुग छेत्र कुरुग छेत्र का नाम कुरुग छेत्र है दो टांग याद करवाई थी, एक कैथल औरे के करनाड, ठीक है, एक कैथल है और दूसरा करनाड है, तो नमबर पांच पे जिला है जी कैथल, कैथल का नाम कैथल होने ये दो रीजन है, उससे पहले आप याद करो कैथल का पुराना नाम था कपीस्थल, कपीस्थल, अब कपी ठीरे दिरे इसका नाम कैथर हो गया ठीक है दूसरा कार्ण कहते हैं कि कपी का मतल होता बंदर संस्क्रित में बंदर को कपी बोलते है और कपी सरेश्ट जानी बंदरों में सरेष्ट है अनुमान जी तो कहते हैं ये जो कपी सथल है ये अनुमान जी की जनम सथली है यानि अनुमान जी काड़ जनम होया था इसलिए इसका नाम कपी सथल हो गया अरबाद में दीरे दीरे कैथर तो कैथर का नाम कैथर होने के दो रीजन समझ माया होंगे कपील मुनी के कारण और दूसरा अनुमान जी की जनम स्थली होने के कारण समझ माया है एक दो तीन चार पांच जिले समझ मागे हैं ठीक है अब ये साइड में करनाड है करनाड का नाम तो बहुत असान है महाबारत में ईक राज़ाओ राज उया अंग राज करन कुन्ती के पांच तो पूत्र आपको पताऑँगे कुन्ती का सादी से पहले एक पूत्र था जिसका नाम था सुर्य से उपजा सुर्य पूत्र करन ठीक है राजा करन के नाम पर बिल्कुल आसान बात है राजा कर्ण के नाम पर ठीक है अगला जिला पड़ता है साथियों अब देखो यमुना नदी के साथ साथ वाड़े जिले मैंने आपको पिछली वीडियो में याद करवाए थे सबसे पहले यमुना नगर उसके नीचे करनाड फिर है पानीपत फिर है सोनीपत सोनीपत के नीचे दिल्ली दिल्ली के नीचे फरीदाबाद फरीदाबाद के नीचे है आपका पलवल ठीक है अब दिल्ली जिलों में याद नहीं करनी मनमन में बोलनी है बसकि भी दिल्ली अगर दिली नी बोली बीसमे तो सोनी पत और फरीदाबाद सीधिये बोल दिये तो आफ गयपी नी दोगे ठीक है ना मैं पर याद करना बहुत जरूरी है आपका तो यमुणा नगर div फिर दूसरा है करनाल, इसका नाम करन हो गया, फिर है पानी पत, पानी पत का नाम करन करते हैं, संस्कृत का वया करन हो या अश्टाद्याई, अश्टाद्याई के रचियत है मैरसी पानी नी और उनी मैरसी पानी नी का नाम पर बस रहा है पानी पत, मैरसी पानी नी के नाम प पिताजी का नाम था दसरत और दसरत के आथों से एक पाप हो गया था कि उन्होंने अंजाने में एक बालक की अत्या कर दी थी और उस बाड़क का नाम था सर्वन कुमार और उसी सर्वन कुमार के नाम पर बशया है सोनीपत सर्वन कुमार के नाम पर पूछेतो किसके नाम पर बसाया गया है सरवन कुमार के नाम पर सुनिपत के बिलकुल नीचे ध्यान से देखेंगे त느 दिली है लेकिन दिली अर युणा का जिला नहीं है तो इसको हमने पढ़ेंगे दिली के नीचे है फरीदाबाद और फिर है पल्वल फरीदाबाद और फिर है साथियों पलवल फरीदाबाद का नाम आप सब ने जहांगीर जरूर शुना हुआ है कि मुगल बाद दसा हुआ है जहांगीर और जहांगीर का कैसियर यानि कोसा देक्स होता था फरीद खान कैसियर का मतलब है कि जिसके पास पैसे का इसाब किताब हो और जिसके पास पैसे का इसाब किताब हो तो दो चैर पांच लाग इदर उधर कर सकता है राजा माराजा गटा इंपकोर्ट से कंप्यूटर होया कर दे तो इसने दो चैर लाग इदर उधर कर दिये और अपने नाम से एक सहर बसादिया जो आज जाना जाता है फरीदावाद के नाम से और वो अर्याना का एक बहुत इंपोर्टेंट जिला है जिसको अमजिलो वाइर प्रीज़े में जरूर पड़ेंगे अगला है पलवर, पलवल एक राक्सस होया जिसका नाम था पलंबासूर पलंबासूर की राजदानी थी जिसका नाम था अपलवा या अपलवा और इसी अपलवा अपलवा का दीर दीर नाम बदल बदल के क्या हो गया पलवल तो सीधा कारण याद करो पलवल का नाम पलवल होने का कारण पलंबा सुर राक्सस की अराजदानी तो इधर इधर वाले सारे के सारे जिले हो गये होंगे उपर उपर वाले सारे हो गये होंगे ठीक हजी अब आता है कैथर करनार के नीचे जीन्द पड़ेंगे जीन्द का नाम जीन्द पड़े है जैन्ती देवी का नाम पर अब जैनती देवी है साथियों जीत की देवी इसको जीत की देवी क्यों बोला गया है आप सबको बताओगा दुनिया का सबसे बड़ा वीशव यूद को हो सब से बड़ा वीशुव यूद है महाबारत का यूद और उस महाबारत के यूद में पूरे वीशुव, पूरे बरमान्ड से शेनाय लड़ी थी और उन शेनाओं में छोटी शेना थी पांडवो की लेकिन पांडवो ने यूद से पहले पूजा करी और पूजा करी उन्होंने एक देवी की और वो देवी का नाम था जीत की देवी किसकी देवी जीत की देवी और जीत की देवी को ही कहते हैं जैनती देवी और इसी जैनती देवी का नाम पे बसाया गया साथियों जीन्द को तो जीन्द बसने का कारण क्या है जैन्ती देवी समझ रहे हो और इसी जैन्ती देवी कारण इसका नाम कहा गया है जैन्ती नगरी तो सिंपल परसन क्या बनेगा जीन्द का नाम जीन्द क्यों पड़ा है जैन्ती देवी के कारण या फिर जीत की देवी के कारण यहां तक पड़ेगा फते बाद हम पड़ेंगे एक वार चल पड़ते हम गटना है 1351 की बात है सन 1351 की और उस समय एक सल्तनत काल का फेमस राजा हुआ है फिरोज सातुगलक फिरोज सातुगलक दिल्ली से युद लड़ता लड़ता आ रहा था और दिल्ली से युद लड़ता लड़ता जब आता है वो तो रास्ते में एक जगा पड़ती है इकदार पहले ये जो फते बाद है इस फते बाद को इकदार बोलते थे फते बाद को इकदार बोला जाता था तो इकदार पहले बसा हुआ नहीं था बिलकुल खाली निर्जन सुनसान पड़ा इलाका था उस इकदार में आने के बाद इसको दो सुचनाई मिलती हैं, सुब समाचार मिलते हैं, और सुब समाचार में पहला सुब समाचार था कि इसकी जीत हो गई, और दूसरा सुब समाचार ये कि इसको बेटा हो गया फिरोच्छा तकुलग को, फिरोच्छा तकुलग इतना राजी होया, कि इस चोरेगा नाम दर दिया फते खान और चोरेगा नाम ते एक सहर बसा दिया जो आज जाना जाता फते वाद यानि इसी इकदार की किसमत समग गई और इस इकदार को फते खान के नाम पर बसा दिया गया और नाम रख दिया गया फते वाद तो फते वाद का नाम किसका नाम पर ह फिरोज साथ तुगलक के बेटे फिरोज साथ तुगलक के बेटे फटे खांके नाम पर ठीका इतनी बात याद होगी अब यो फिरोजसा तुगलक जो है यह बड़ा सोकी नादमी था फिरोजसा तुगलक ने नहरे बनवाने का बहुत सोक था तो इसलिए नहरों का निर्माता फिरोजसा तुगलक इसको महल या फिर अवेली बनाने का सोक था तो अवेलियों का निर्माता भी फिरोचा तुगलक इसने सबसे जदा महल या अवेली बनवाई है फतेबाद में इसलिए अवेलियों का सहर कहा जाता है फिरोचा अवेलियों का सहर कहा जाता है फतेबाद को और अवेलियो का निर्माता का आ जाता फिरोजसात तुगलोग को वहतासान सी बात है ठीक है और इसने गुजरी महल बनवाया क्या बनवाया वो बादगी बात है अपा इस्टोर पेपर की जड़ पिजल नहीं करांगे ठीक है अब बात आती 1354 की 1354 में आगे जाके ये किले का निर्मान करता है ठीक है और किले को अर्दू में बोलते हैं इसार किले को अर्दू मोलते हैं इसार और वहां उस किले का नाम पड़ जाता है इसार ए फिरोजा आप सब जानों हो कि अर्दू उल्टी पड़ी जाती है यानि राइट से लेफ्ट की तरफ, ए का मतलब होता है का, फिरोज का, इसार का मतलब होता है किला, तो इसने बना था फिरोज का किला, फिरोज का किला, और उस किले के नाम पर ही आज मरतमान में इसार जिले का नाम इसार है, यहां तक सारे जिले हो गयोंगे यह वारे सारे के सारे ठीक है अब हम पढ़ेंगे बिल्कुल इसार के निच्च है अपनी बिवानी मतलब मेरी तो है बिवानी बाई मेरा तो पूरा अरियान अबलगी देखो बिवानी बिवानी जिले का नाम बिवानी क्यों पढ़े साथियों राजपूतों में एक परम परतापी राज़ा हुए है जिसका नाम है राज़ा नीम पाल सिंग तवर कोई वीडियो देखने वाड़ा अगर तवर हो तो कमेंट जरूर कोड़ा नीम पाल सिंग तवर तो नीम पाल सिंग तवर जोहाती परमपरतापी राजा वे बलकि राजपूतों का इतिहास बड़ा गोरोसाली रहा है अरियल में अगर ये सत्री राजा ना होते तो सायद हम बहुत-बहुत पहले गुलाम हो गए होते या अपना इतिहास खतम हो गया होता ठीक है तो बलकि योगदान सब का रहा है ऐसी कोई बात नहीं है कि केवलिन का योगदान रहा है हर एक उस बंदे का योगदान रहा है जो सत्ते के लिए लड़ा है उसमें कोई भी कम जादा नहीं है तो नीमपाल सिंग तवर की पतनी का नाम था रानी बहनी देवी और इसी रानी बहनी देवी का नाम पर राजा नीमपाल सिंग तवर ने एक सहर बसाया जिसका नाम रथ दिया बहनी गड़ ठीक है और बहनी गड़ दीरे दीरे बदल बदल का व्यानी व्यानी होते हुए और चर्खी दादरी को बिवानी की छोटी बहन ये छोटी बेबे कहते है चर्खी दादरी चर्खी दादरी में एक सब्द है प्यारे साथियों दादरी और दादरी का मतलब होता है दादुर दादुर संस्कृत का सब्द है और इसका इंदी में मतलब होता है मेंडक कहते ही जगा पर मेंडग बहुत ज़ादा थे और मेंडग ज़ादा होने के कानिश का नाम दादूर पढ़ गया और दीरे दीरिश का नाम चर्की दादरी हो गया तो चर्की दादरी का नाम दादरी क्यों पढ़ आ है दादूर यानि मेंडगों की अधिकता के कारण ठीक है, मुझे तो नहीं लगता है सा, लेकिन फिर भी, चलो, HSSC मानती है, पढ़ाना पढ़ता है, पढ़ना पढ़ता है, बहुत आसान सब्जेक्ट है, सरकी जादरी हो गया, ठीक है, अब है रोह तक, रोह तक फिर करेंगे जजज़र, अगला जीला है साथियों, रोह तक, इतियास मा आपने शुनया, वह सत्ते का प्रतीक होया है, राजा हरी संदर, और राजा हरी संदर की पत्री का नाम था राणी तारावती, तो राणी तारावती और राजा हरी संदर का पुत्र होया है, राजा रोहतास, और इस रोहतास या रोहितास का नाम पही बचा है, र का नाम रख दिया चजू नगर और यही चजू नगर दिये बदलते बदलते जजजर के नाम से जाना जाता है बहुत असान सी बात है यहां तक समझ आगया होगा जजजर से बिलकुल नीचे है अपना गुरुगराम, रेवाडी और महिंद्रगड ठीक है गुरुगराम में गुरु सब्द है गुरु दरोनाचारी है पांडव और कोरों के गुरु है और उन्होंने दान में दान में नहीं बलकि दक्षिना में दान तो सवेच्छा से दिया जाता है और दक्षिना होती है फीस तो पड़ाई के फीस के नाम पर दक्षना के नाम पर गुरू दोरोनाचारी को बेट किया था एक गाउं जिसका नाम पढ़ गया गुरू गुरू गुराम तो गुरू के नाम पर गाउं का नाम पढ़ गुरू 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 जी का नाम क्या गुरू दोरोनाचारी है तो अब रेवाडी राजा रेवत की बहन का नाम था रेवती और उन्होंने रेवती का नाम पर एक सहर बसाया था रेवावाडी जो दीरे दीरे करते करते बदल गया किसमें रेवाडी में तो आज जो रेवाडी है वो किसके नाम पर है कुमारी रेवती के नाम पर अब बात है महिंद्रगड पटियाडा आज का दिन तो पंजाब में है लेकिन आपको पता अब मैं पैपसू पड़ा है मत पता लगेगा कि जो आपका ये महिंद्रगड है एक इंडिया में अलग से रज्जे होता था पैपसू बाद में उस पैपसू को पंजाब का भाग बना दिया गया और जब अर्याना अलग हुआ तो उस पैपसू में एक जिला था महिंद्रगड और एक जिला था संगरूर और संगरूर की त पैसिल थी जीन्द तो एक तैसिल आ गई अपने इससे और एक पैपसू का जिला आ गया महिंद्रगड वो बाद में अराम से तसली से पढ़ेंगे पैपसू के बारे में फिलाल पटियाडा अपने जरूर पढ़ा हुगा तो पटियाडा के राजा हुए है महिंदर सिंग और नाम पबश्या है महिंद्रगड ठीक है भाया महिंद्रगड हो गया रेवाडी हो गया गुरुगराम हो गया फरीदाबाद पलवल और मेवात फरीदाबाद पलवल भी हो गए अब बचिया केवल और केवल मेवात ठीक है पलवल हो गया हो गया पलवल चलो जी क्या बच गया केवल और केवल मेवात मेवात में एक सब्द सुपय है मेव और मेव जो हम मुसलिमों में एक कैटेगरी है मुसलिमों में एक जाती होती है मेव तो मेव जाती के मुसलिम सबसे जादा है मेवात में और यहीं मेवात जाती के मुसलमानों के कारण ही मेवात का नाम मेवात है ठीक है और मेवात में सबसे ज़्यादा मुसलिम पाए जाते हैं इसलिए इसको अर्याना की मुसलिम नगरी बोलते हैं इतना साथियों समझ माया होगा जिस भी किसे बानवाईगा समझ मनाया हूँ एक बार वीडियो न दोबारा देख लेना अब उससे समझ आएगा कोई भी कमी लगे वीडियो की तो कमेंट करका बता दिया अगर कोई दिक्कत वारी बात नहीं है आज के लिए इतना जैहिंद जैवारत